हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप सभी का हमारे चैनल ग्लोबल all vlogs में स्वागत है। और आज हम इस वीडियो के माध्यम से मौर्य वंश के संक्षिप्त विवरण के एक डायग्राम डायग्राम के साथ आपको समझाना चाहेंगे। और इसमें आपको ये बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य प्रारंभ से लेकर अंतिम तक कैसे क्या हुआ, कैसे उनका वंश का स्थापना हुई, क्या पतन हुआ, बहुत कुछ होने वाला है। ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर हम बात करें मौर्य वंश, तो पहला क्वेश्चन ये है कि मौर्य वंश का नाम मौर्य वंश क्यों पड़ा। दरअसल चंद्रगुप्त की माता का नाम जो था वो मुरा था, तो मुरा के नाम से ही मौर्य वंश का नाम पड़ा। तो अब मौर्य वंश जो है कितने साल तक कह सकते हैं राज शासन चल रहा। तो मौर्य वंश का शासनकाल जो था तीन सौ बाईस से एक सौ पचासी ईस्वी तक रहा और उसने भारत में कुल एक सौ सैंतीस वर्ष तक राज्य किया और ये भारत का राजवंश कहलाया। और अब यहाँ पे एक वेल डायग्राम के साथ दिख रहा है आपको कि इसकी स्थापना का श्रेय है। तो इसमें बहुत खास बात यह है कि दो लोगों का श्रेय जाता है, पहले तो चंद्रगुप्त मौर्य और दूसरे हैं चाणक्य। दोनों की बात करें तो चाणक्य जो राजनीतिक बहुत ही ज़्यादा ज्ञान ज्ञानी कहलाते, बहुत ही गुरु थे। चंद्रगुप्त मौर्य भी जो हैं वो भी अच्छे जानकार और ज्ञाता थे। तो इन दोनों ने मिलकर जो है नंद वंश के सम्राट जो कि घनानंद थे उसको पराजित किया और पराजित करने के बाद मौर्य वंश की स्थापना की और अपनी राजधानी को जो है पाटलिपुत्र बना ली। ठीक है, तो पाटलिपुत्र कह सकते हैं चंद्रगुप्त मौर्य वंश की राजधानी थी। अब ये तो था एक डायग्राम के माध्यम से शॉर्ट में। अब इसके पीछे की कहानी क्या है, ये जो है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए आप बहुत ही आसानी से आपको एक बार में समझ में आ जाएगा और किसी भी एग्जाम में कहीं भी होगा तो आपका गलत नहीं होने वाला है और किसी को भी आराम से बता भी सकते हैं अगर कोई पूछ ले। तो कहानी ये है कि चंद्रगुप्त मौर्य के जो पूर्वज थे वो एक छोटी सी रियासत में राज करते थे पेपिलोन में, और मगध साम्राज्य के अंतर्गत वो आता था। तो मगध साम्राज्य उसमें बहुत ही शक्तिशाली था और वहाँ और मगध साम्राज्य को नंदवंश के नाम से भी जाना जाता था, जिसका जो शासक था महापद्मनंद था। तो वो महापद्मनंद क्या करते थे कि मगध साम्राज्य के जो राज शासक थे वो क्या करते थे, छोटी छोटी सी रियासतों पर आक्रमण करके उसको अपने राज में मिला लेना, अपने राज को विस्तार करना, बढ़ाना। उनकी एक नीति थी कि अपने राज को कहाँ से कहाँ तक पहुँचा देना। तो यही करते करते वो छोटे छोटे प्रांतों पर आक्रमण करना। इसी प्रकार जहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य के पूर्वज रहते थे पेपिलोन, वहाँ पे भी उसने आक्रमण किया, उसको भी अपने हक में अपने राज में मिला लिया। तो इस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य को ये बात सब बहुत ही बुरी लगी और वो समय वो उनका बचपन था, तो उस समय वो चौदह वर्ष के आसपास थे।
तो उनके अंदर कहीं ना कहीं मन में एक ये भावना आ गई कि एक न एक दिन मैं इस राज्य को लेकर रहूँगा। तो इसी भावना को ध्यान में रखते हुए फिर चंद्रगुप्त मौर्य जो है अपनी शिक्षा ग्रहण करने के लिए तक्षशिला चले गए। तक्षशिला जो है एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे यूनिवर्सिटी है, कह सकते हैं ये पहली यूनिवर्सिटी थी। और इस यूनिवर्सिटी का नाम तक्षशिला कैसे पड़ा, तो तक्षशिला के पीछे की कहानी है कि भगवान राम के भाई भरत के पुत्र तक्ष के नाम से तक्षशिला विश्वविद्यालय की नींव रखी गई। ये एक इतिहासकारों के माध्यम से पता ज्ञात होता है। तो ये कहानी थी। और ये तक्षशिला है कहाँ पे, तो पंजाब के सॉरी पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित है। और तक्षशिला के नज़दीक, बहुत ही नज़दीक से ग्रैंड ट्रंक रोड गुजरती है। ग्रैंड ट्रंक रोड के बारे में बता दें, इस ट्रक इस ट्रक को इस ग्रैंड ट्रंक रोड को शेरशाह सूरी ने बनवाया था। तो अब बात है तक्षशिला। तक्षशिला में जो चाणक्य थे वहाँ पे वो एक शिक्षक के तौर पे थे, एज एज अ टीचर। तो चाणक्य की मुलाकात जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य से हुई, दोनों में वार्तालाप हुई, दोस्ती हुई, कह सकते हैं एज अ गुरु भी थे। तो अब जब तक्षशिला में वो अध्ययन कर रहे थे तो भारत पे आक्रमण करने के उद्देश्य से तक्षशिला सिकंदर आया। सिकंदर जो था यूनानी शासक था, वो सिकंदर भारत में आक्रमण करने के लिए आया था। लेकिन सिकंदर के बारे में चाणक्य बहुत अच्छी तरह से जानते थे और चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य को एक बात बताई कि अगर सिकंदर को किसी न किसी अपनी अपने गोटी में ले लिया जाए और उसको मगध की राजधानी, मगध कह सकते मगध राज के बारे में हड़पने के लिए कहा जाए तो उससे हमारे बहुत फ़ायदा होने वाला है। और इस बात को चंद्रगुप्त मौर्य ने बहुत ही गहराई से ली, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य का मगध से वैसे भी कट्टर दुश्मनी थी, क्योंकि मगध के शासक ने उसके पूर्वज के क्षेत्रीय राज्य को हड़प लिया था। तो चाणक्य ने जो है मौर्य को, चंद्रगुप्त मौर्य को बोला कि उसको अपने जाल में फंसा लो। तो चंद्रगुप्त मौर्य सिकंदर के पास गए, बोले कि मगध का जो शासक है बहुत ही बेईमान है, उसने जो है बड़े बड़े राजा शासकों को पराजित करके जाल साल से चुप करके उसको अपने राज में कर लिया है और वो काफ़ी जनता को परेशान भी है, ये है, बहुत नाना प्रकार की बातें की, लेकिन सिकंदर उसकी बात में नहीं आया और वहाँ से चल पड़ा। तो चंद्रगुप्त मौर्य उल्टे पाँव वापस आए चाणक्य, लेकिन चंद्रगुप्त ने हार नहीं मानी। जब भारत में आक्रमण करने के बाद सिकंदर अपने देश वापस लौट रहा था तो व्यास नदी के किनारे बेबीलोन में चंद्रगुप्त सॉरी सिकंदर की मृत्यु हो गई। तब मृत्यु हो गई तो ये बात जो है पूरे साम्राज्य में धीरे धीरे आग के, जंगल के आग के तरीके फैलने लगी और जो साम्राज्य के जो प्रजा थी वो भी यूनानी शासकों से उतनी जो है ठीक व्यवहार नहीं था और तो वो नहीं चाहती थी कि यूनानियों का शासक रहे। तो प्रजा और राजा सेनापतियों के बीच जो है काफ़ी कह सकते हैं एक से युद्ध का माहौल छिड़ गया। तो उसी युद्ध के माहौल को चंद्रगुप्त मौर्य चाणक्य ने बड़ी चतुर चालाकी से जनता को अपनी तरफ फंसा करके सेनापतियों को पूरी तरह से परास्त किया और तो कह सकते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस को हराया और फिर इस प्रकार से उसने जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की। तो सेल्यूकस ने फिर अपनी बेटी जो है का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से कर दिया और इस प्रकार मौर्य वंश की स्थापना हुई। मेगास्थनीज इसी के दरबार में आया था। अब बात है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जब स्थापना कर ली तो उसने अपने साम्राज्य को कहाँ कहाँ तक विस्तार किया। तो उसने अपने समाज साम्राज्य को बड़ा करने के लिए पूर्व से स्टार्ट किया, पूर्व से शुरू किया और तेजी से पश्चिम की ओर साम्राज्य का विस्तार प्रारंभ कर दिया। तो इस प्रकार से उसने अपने साम्राज्य का विस्तार आगे बढ़ाया। फिर वंश का विस्तार किस तरीके से हुआ, तो चंद्रगुप्त के चंद्रगुप्त के बाद उसका पुत्र बिंदुसार ने दो सौ अट्ठानवे से दो सौ तिहत्तर ईस्वी तक राज किया और मौर्य वंश के विस्तार में जोर जोर से लगा रहा। फिर उसके ना रहने पर उसकी गद्दी का उत्तराधिकार अशोक बना। अशोक का जो शासनकाल था वो दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईस्वी तक था। अशोक के काल में भारी मात्रा में राज्य का विस्तार हुआ। मतलब कैसे अशोक के काल में विस्तार बहुत तेज़ी से हुआ, बहुत से स्थापनाएं भी की। और इस वीडियो में ये संक्षिप्त था, लेकिन अलग-अलग शासकों द्वारा क्या-क्या कार्य किए गए, किस टाइप से था, क्या उनकी आगे की विचारधारा थी, ये सब आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा एक-एक शासकों के बारे में। अब अशोक का समय में ही कलिंग का युद्ध हुआ। ये सब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी पूछ लेते हैं, कलिंग का युद्ध किसके शासनकाल में हुआ। कलिंग के युद्ध में बहुत अधिक कह सकते हैं बड़ी मात्रा में नरसंहार हुआ। उस नरसंहार को देखकर वो अशोक के मन में जो है अहिंसा की हिंसा की भावना खत्म हो गई और उन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया और वहीं से त्याग दिया कि आज से हमें युद्ध नहीं करना है, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। तो कलिंग के युद्ध के बाद ही उसने बौद्ध धर्म का बहुत प्रचार प्रसार किया और इसका कहीं ना कहीं कारण जो था वो मौर्य वंश के पतन का कारण भी बना। अब मौर्य वंश का खात्मा कैसे हुआ, कैसे ख़त्म कैसे हुआ, उसके भी कई कारण थे जो कि हैं यहाँ पे हेडिंग वाइज हैं, उसके बाद हम थोड़ा सा डिस्क्राइब करेंगे। जैसे अयोग्य उत्तराधिकारी, अयोग अशोक के बाद फिर जो नए नए उत्तराधिकारी गद्दी पे बैठते गए, वो कह सकते हैं उनके अंदर वो योग्यता नहीं थी, वो कुछ कुशग्रता नहीं थी कि कौन से सिस्टम से कैसे काम करना है। तो कहीं ना कहीं उत्तराधिकारी में कमी थी, किस व्यक्ति को सेनापति बनाना, किसको क्या बनाना, किसको कौन सा कह सकते हैं डिपार्टमेंट देना, ये सब चीज़ों की उसमें अभाव था, जिसकी वजह से पतन का कारण बना। दूसरा था ब्राह्मणों द्वारा मौर्य वंश का जमकर विरोध। ब्राह्मणों ने मौर्य वंश का जमकर विरोध किया क्योंकि मौर्य वंश अशोक के टाइम पे बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया गया था और अन्य धर्मों के प्रति हो गया, उन पर ध्यान ना गया और उसका कहीं ना कहीं जो धर्म का जो कह सकते हैं कि लोगों को लगा कि सिर्फ मौर्य वंश वंश ने बौद्ध धर्म को ही किया, आगो धर्म को कुछ ध्यान नहीं दिया जा रहा, तो ब्राह्मणों द्वारा मौर्य वंश का जन्म का विरोध किया गया। साम्राज्य की विशालता को देखते हुए संसाधनों की कमी, साम्राज्य इतना ज़्यादा विस्तार हो गया था, राज्य इतना बढ़ गया था दूर दूर तक कि उसको संभालने के लिए एक बड़ी सेना की ज़रूरत थी। सेना की ज़रूरत के साथ साथ उनके संसाधनों की भी ज़रूरत थी, तलवार, घोड़े, हाथी, पैसे, सब कुछ की ज़रूरत थी। तो इन सब में कमी आ गई।
तो इसकी वजह से भी पतन का कारण बना। फिर अशोक द्वारा युद्ध त्याग, अशोक ने कह दिया कि हम अब युद्ध नहीं करेंगे, जो नरसंहार उन्होंने देखा, तो उससे क्या हुआ कि जनता में कहीं कोई ना कोई बाहरी शासक युद्ध करता है या कोई लड़ाई झगड़ा करता था, उसके उसको जवाब देने के लिए वैसा कोई कदम नहीं उठाएगा। इस वजह से भी जो है एक पतन का कारण बना। जनता में आपस में वो मतभेद पैदा हो गए। फिर है प्रांतिकी शासकों द्वारा जन अत्याचार। जब युद्ध दूसरे राज्य के शासकों को पता चला कि जो है उसमें जो है युद्ध के लिए कुशल सेना नहीं रही है, कुशल संसाधन नहीं है, तो कहीं ना कहीं दूसरे लोग उसका पूरा फ़ायदा उठाए। आसपास के जन संसाधनों की कमी को देखते हुए दूसरे शासकों ने राज पर आक्रमण करने की कोशिश की, अत्याचार किया, तो इस वजह से भी पतन का कारण रहा। और बात है करें तो राजधानी के केंद्र में ना होना, कहने का मतलब जो पाटलिपुत्र राजधानी थी वो एक सेंटर पॉइंट में नहीं थी। सपोज ये एक नक्शा है जहाँ तक वो मौर्य साम्राज्य का विस्तार था, तो राजधानी यहाँ होनी अगर चाहिए थी केंद्र पे, तो ये चारों तरफ से अपनी नज़र देख सकता था कहाँ पे क्या समस्या क्या प्रॉब्लम थी। लेकिन सपोज ये नक्शा ये है और पाटलिपुत्र यहाँ पे राजधानी है, तो जाहिर सी बात वो इतने एरिया को अच्छे से देख पाएगा, लेकिन इतने यहाँ पे देखने के लिए उसको काफ़ी संसाधन और अपने सेनाओं को स्थापित करना बहुत कुछ हो जाए। सेंटर पे ना होने के कारण भी एक पतन का कारण बनना। फिर है धर्मनिरपेक्ष का अभाव, अन्य धर्म पर ध्यान न देना, ये भी एक तरह का कारण था। तो हम बात करें कि मौर्य वंश का जो अंतिम शासक था वह बृहद्रथ था, और बृहद्रथ पे ही में ही एक सेनापति था जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग। पुष्यमित्र शुंग अभी तक बृहद्रथ के साथ काम करता था, जो मौर्य वंश के अंडर ही था, लेकिन उसने बड़ी चुप चालाकी से बृहद्रथ की हत्या कर दी और मौर्य वंश का खात्मा करके उसने अपना वंश स्थापित किया जिसका नाम रखा शुंग वंश। तो इस प्रकार से शुंग वंश नाम की स्थापना हुई। तो ये भी आ सकता है कि शुंग वंश का प्रथम शासक जो था पुष्यमित्र शुंग था। कैसे बना ये आपको आपने बत, मैंने अभी बताया है। तो ये था एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे शासकों की सूची भी है कि मौर्य वंश का पहला शासक चंद्रगुप्त मौर्य था और अंतिम शासक, ये क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाता है। शासनकाल पूछे तो ये आपके सामने है। मौर्य वंश का प्रथम शासक चंद्रगुप्त का तीन सौ बाईस से दो सौ अट्ठानवे ईस्वी तक था। अंतिम शासक जो बृहद्रथ था एक सौ सत्तासी से एक सौ पचासी। बाकी लिस्ट आपके सामने है। ठीक, मौर्य वंश का तीसरा शासक पूछे तो अशोक है। तो ये लिस्ट है, आप लोग देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और अगला वीडियो ज़रूर देखें, बहुत ही इंटरेस्टिंग वो भी आपको मिलने वाला है जल्द से जल्द। Thank you.